इस बार बहुत जादा गर्मी पढ़ रही है और दिक्कत यह है कि अपने जरूरी काम की वज़ा से हम घर से निकलना पढ़ रहा है और दोपर में कोशिस कर रहे हैं कि हम घर से कम निकलने कोशिस कर रहे हैं उस टाइम पे जो लोगडाउन लगा था समय जो प्रदूसर का हुआ था उसका वसर हम मौसम में भी देखने को मिला था लेकिन जब से यह कोवीड से कोवीड खतम हुआ है थोड़ा सर कम हुआ है लोगडाउन खतम हुआ लोग घर से बाहर निकले लगे और जैसे जैसे पॉल सर्गुजा जिले में गर्मी ने ढाया कहर सभी लोग हो रहा है पिरसान सर्गुजा जिले में इन दीनों बेताज भीसंड गर्मी का कहर है अपरेल महा के एंतीम दीनों में पाराई 41 डिगरी से लेकर 42 डिगरी हो गया इस भीसंड गर्मी में समान जीबन अस्त बेस्त नजर आ रहा है लोगों घरों में ही रहना जादा तर पसंद कर रहे हैं बाहर निकलने पर लोग ठंडे पानी गरने का जूस और नारियल पानी जैसे चीजों का लाव उठा रहे हैं वहीं छोटे बच्चे वुजुर्ग के लिए यहां गर्मी वहुंती असानियत साबित हो रही है से लेने से क्या कि आदमी को लूट लगने से भी बचा जा सकता है और लोगों को गर्मी में बीृषेस कर बच्चों से लेके सबी को सावधानी बरतने की ज्यूरूब देखे काम की बात करें तो दोपर में सारी चीजे कामें ठप हो जा रही क्योंकि लू लगने से आदमी तब्यत खराब हो जाता है इसे अच्छा आदमी कोशिस करता है कि घर पे रहे और सुबह साम में आदमी कोशिस करता है कि वो समय में अपना काम कर ले मेरा नाम राजियों सुनकर है आप बताए कि किस तरह से लोग यहां पर आ रहे हैं और नारिल पानी यूज कर रहे हैं गर्मी में गर्मी जादा बढ़ चुकी है गम गर्मी में क्या कि लोग पीने की संख्या बढ़ जाती है आज का लोग ठंडा से जादा नारिल पानी को पस